चलिए दोस्तों बात करते हैं एक और नई क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने कहा एक आदमी छत्तीस हज़ार रुपये की कीमत वाला स्कूटर बेचता है, वह पहले बीस हज़ार रुपये पर आठ परसेंट और अगले दस हज़ार रुपये पर पाँच परसेंट की छूट देता है। शेष छः हज़ार रुपये पर वह कितनी छूट दे सकता है यदि उसे कुल राशि सात परसेंट की छूट मिलने पर उतनी ही छूट मिलनी है। चलिए आइए सॉल्व करते हैं। देखिए इसको ज़्यादा कॉम्प्लिकेट करने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये तो डायरेक्ट आंसर हो रहा है। आप एक काम कीजिए, इसका टोटल निकाल दीजिए, टोटल परसेंट निकाल सात परसेंट, तो ये आपका जीरो जीरो तो छः सत्ते बयालीस दो और सात इक्कीस पच्चीस, यानी कि टोटल जो डिस्काउंट मिला उसे आपका सात परसेंट पे अगर मिलेगा तो वो कितना मिलेगा आपका पच्चीस बीस मिलेगा। तो बीस हज़ार पे जब आठ परसेंट निकालेंगे आप तो इसकी दो ज़ीरो ज़ीरो चल जाएगी, तो ये कितना हो जाएगा आठ दूनी सोलह, यानी कि आपका आठ दूनी सोलह, यानी कि सोलह सौ रुपये का डिस्काउंट उसे यहाँ मिलेगा। दस हज़ार पे कितना मिलेगा आपका पाँच सौ रुपये मिलेगा, तो पाँच सौ इसमें आप जोड़ दीजिए, टोटल कितना मिला आपका इक्कीस सौ, इसमें से आप इक्कीस सौ माइनस कर दीजिए तो ये कितना आएगा चार सौ बीस, रिमेनिंग कितना बचा चार सौ बीस, ये चार सौ बीस डिस्काउंट किस पे मिलना चाहिए छः सौ, छः हज़ार पर, तो छः हज़ार को नीचे रख दीजिए, इंटू में आप हंड्रेड कर दीजिए, इससे मेरा ये चल जाएगा, इससे चल जाएगा सात, सात छः बयालीस, यानी कि इसे कितना मिलना चाहिए छः परसेंट पे डिस्काउंट कितना होगा उसका सात परसेंट होगा, यानी कि ऑप्शन सी जो होगा वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। आई होप आप सभी क्वेश्चन समझ में आया होगा।